तो फ्रेंड्स, coconut oil के बारे में आपने सुना ही होगा। तो जो ये कोकोनट जो ऑयल होता है आपके डॉग की बॉडी के अंदर इतने ज्यादा बेनिफिट शो करता है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो वो ऐसे कौन से बेनिफिट्स हैं जो कि हमारी डॉग की बॉडी के अंदर नजर आते हैं जब हम हमारे डॉग की डाइट के अंदर अगर coconut oil को ऐड करते हैं या हम इसको टॉपिकली अप्लाई करते हैं, यानी स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं एक ऑइंटमेंट के तौर पर, एक क्रीम के तौर पर, एक लोशन के तौर पर, तो उसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं जो कि हमारे डॉग के अंदर देखेंगे। तो इस वीडियो को आपको एंड तक जरूर देखना है, बिकॉज मैं आज आपको एक-एक बेनिफिट बताने वाला हूं coconut oil का। और एक बात मैं पहले से ही बता दूं, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है और आपका डॉग बिल्कुल ही हेल्दी रहेगा, बिकॉज ये नेचुरल ये चीजें होती है। और coconut oil तो भाई घर में इजीली अवेलेबल हो ही जाता है, तो आप जैसे अपने लिए लेके आते हो तो एक बोतल आप अपने डॉग के लिए भी ला सकते हो, ठीक है। वैसे डॉग के लिए स्पेशल coconut oil भी आते हैं, आप उनकी तरफ भी जा सकते हो, बिल्कुल भी साइड इफेक्ट नहीं रहने वाला। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या होता है जब हम मार्केट में जाते हैं हमारे डॉग के लिए कोई भी प्रोडक्ट परचेज करने के लिए, तो हम क्या करते हैं कि यार हम ना, अ, थोड़ा प्राइसिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। जैसे कि अब कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है, लेकिन वो इतने ज्यादा कॉस्टली होते हैं कि हम अफोर्ड नहीं कर पाते। तो हम क्या करते हैं, एक ना लो क्वालिटी का प्रोडक्ट परचेज कर लेते हैं और हम हमारे डॉग की डाइट में उसको ऐड कर देते हैं। लेकिन हमारे मन के अंदर एक पॉइंट रहता है कि यार वो मैंने जो एक अच्छी क्वालिटी का था प्रोडक्ट था ना, वो लेना चाहिए था, पता नहीं अब मेरे डॉग के अंदर रिजल्ट इसका आएगा भी या नहीं आएगा। तो भाई अगर आप बाहर के प्रोडक्ट्स के बारे में इतना सोच रहे हो, क्यों ना आप घर रहते ही ऐसा कुछ प्रोडक्ट बना लो जिससे क्या हो आपके डॉग के सारे के सारे रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो जाए जो बाहर के प्रोडक्ट दे रहे हैं। देखो मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आप बाहर के प्रोडक्ट बिल्कुल ही बंद कर दो, लेकिन आप कम से कम यूज करो, बिकॉज उनके अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिले होते हैं, बेसिकली प्रिजर्वेटिव्स भी होते हैं, तो उनका ना यूज करते हुए अगर आप नेचुरल चीजों का इस्तेमाल करते हो तो उससे बेहतर तो भाई कोई भी बात नहीं होने वाली। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। सबसे पहले तो मैं बात करता हूं इसके हम टॉपिकल बेनिफिट्स की, यानी हम जो स्किन के ऊपर जब इसको अप्लाई करते हैं तो हमारी डॉग की बॉडी के अंदर क्या-क्या बेनिफिट्स नजर आता है। सबसे पहले तो अगर आपके डॉग की जो स्किन है बड़ी ही ड्राई हो चुकी है, हेयर डल हो चुके हैं, एकदम शाइनिंग नहीं है, बिल्कुल लस्टरस चली गई है, तो मेरे प्यारे दोस्तों उसके अंदर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बड़ा ही बेहतर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपका डॉग एक्जिमा से सफर कर रहा है, किसी तरह के स्किन रिलेटेड इशू से सफर कर रहा है, तो उसके ऊपर आप coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हो, बिकॉज वो जल्दी हील करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है आपके डॉग की बॉडी में। और स्पेशली बताऊं आपको, इसका टॉपिकल इस्तेमाल करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि 100% प्रूफ हुए हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपके डॉग की बॉडी के ऊपर किसी तरह का कोई टिक बाइट का स्पॉट हो जाए या स्टिंग हो जाए, जैसे कि हम बोलते हैं ना जो एक, एक, अ, मधुमक्खी होती है, मधुमक्खी जब वो काट लेती है, स्टिंग लगा देती है उसके ऊपर अपना जो डंक है, तो उसकी वजह से एक स्पॉट्स क्रिएट हो जाता है, वहां पे जलन होनी स्टार्ट हो जाती है, तो उसको भी कम करने में हेल्प करेगा हमारा coconut oil हमारे डॉग की बॉडी के अंदर।
कई बार आपने देखा होगा डॉग की जो नोज जो होती है ना वो बिल्कुल ही ड्राई चली जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप इस Coconut Oil को डेली दिन में दो बार अपने डॉग की नोज के ऊपर हल्के हल्के हाथ से, हल्की हल्की फिंगर से जब लगाओगे ना, तो उसकी जो ड्राइनेस है बिल्कुल ही गायब हो जाएगी 10 दिन के अंदर अंदर। आप करके देख लेना, रिजल्ट जरूर मिलेगा, बिकॉज ये नेचुरल है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। रिजल्ट ना भी मिला तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन एक माइंड के अंदर ये तो रहेगा ना कि हाँ मैंने हमारे डॉग के लिए एटलीस्ट कम से कम कुछ ट्राई तो किया। एक स्पेशल बात बताऊं, अगर आप इसका टॉपिकल इस्तेमाल कर रहे हो तो जो भी बैड स्मेल क्रिएट हो रही है ना आपके डॉग की स्किन से, वो बैड स्मेल एकदम ठीक हो जाएगी। देखो मैं ऐसे बोल रहा हूं कि बिल्कुल ही कम नहीं होगी या बिल्कुल जड़ से खत्म नहीं होगी, लेकिन वो मिनिमाइज हो जाएगी, यानी कम से कम आपको लगेगा और आपके डॉग को यूं लगेगा कि यार बड़ा ही हेल्दी एक अच्छा फील कर रहा हूं मैं, क्योंकि बहुत ही ज्यादा जो हेयर जो है ना वो बिल्कुल ही स्लीक से हो जाएंगे और जो भी करली वगैरह हेयर है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और स्पेशली एक बात बताऊं, जब आप इस Coconut Oil का इस्तेमाल करोगे तो आपको ग्रूमिंग करने में भी अपने डॉग की आसानी होगी, बिकॉज हेयर्स में जब आप कॉम्बिंग करोगे तो बिल्कुल ही स्मूथली वो जो कॉम्ब है चलता हुआ आएगा। अगर मैं बात करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, आपके डॉग के ड्राई हेयर्स है तो ड्राई हेयर्स में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। हेयर्स को काफी ज्यादा स्लीक बना देगा और जो ग्लॉसी लुकिंग प्रोवाइड करेगा हमारे डॉग के हेयर्स को। साथ में एक बात बता दूं, अगर आप इसको टॉपिकल इस्तेमाल कर रहे हो तो जो भी एलर्जिक रिएक्शन हो रही है आपके डॉग की स्किन के ऊपर वो भी ठीक हो जाएगी। अगर यीस्ट इन्फेक्शन हो रहा है तो वो भी ठीक हो जाएगा। अगर किसी तरह का कोई फंगल इन्फेक्शन है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बड़ा ही बेटर रिजल्ट आपको मिलने वाला है। और एक बात और बता दूं, अगर आपके इस डॉग की स्किन के ऊपर यानी टॉपिकली अगर हम नेक्ड आई से देखें तो हमें क्या फील होगा कि हाँ कुछ ना कुछ घाव है वहां पे, तो उस घाव को हील करने में भी Coconut Oil एक बेटर एक रिजल्ट प्रूव करता है भाई। तो ये तो इसके बेनिफिट्स थे आउटर पार्ट के, यानी हम बोल सकते हैं कि आउटर अगर हम लुक से देखें तो हमको स्किन नजर आती है, जो टॉपिकल हम जिसको बोल देते हैं। अब मैं बात करता हूं इंटरनली, अगर आप अपने डॉग की डाइट के अंदर इस Coconut Oil को ऐड कर रहे हो तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको क्या क्या रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आपके डॉग को डाइजेशन से रिलेटेड कोई भी इश्यू है तो वो बिल्कुल 100% ठीक हो जाएगा भाई। बड़ा ही अच्छा एक प्रूफ हुआ है डाइजेशन के तौर पर, और ये हेल्प करता है न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन में। सॉरी थोड़ा सा जीप स्लिप होगी, माफ करना। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों जो भी हमारी बॉडी के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर हमारी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स ही नहीं होंगे तो हमारी ग्रोथ कैसे होगी भाई। तो डॉग की आप बोलते हो कि सर ग्रोथ नहीं हो रही, तो भाई ग्रोथ इसलिए नहीं हो रही, जो आप न्यूट्रिएंट्स दे रहे हो ना उस वो एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहे हैं आपके डॉग की बॉडी के अंदर। आप ऐसे बोलते हो कि सर मैं मल्टीविटामिन भी देता हूं, कैल्शियम भी देता हूं, फिर भी मेरा डॉग ग्रोथ नहीं कर पा रहा, तो हमको उसकी एब्जॉर्प्शन को बढ़ाना है। अब बेसिकली क्या होता है, इंटेस्टाइन के अंदर एक माइक्रोविलाई होती है, विलाई होती है, जो क्या करती है इंटेस्टाइन के पार्ट को एब्जॉर्प्शन एरिया को बढ़ाने का काम करती है। तो उसी में वर्क करता है Coconut Oil. तो आप Coconut Oil का इस्तेमाल कर सकते हो, बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके डॉग को कोलाइटिस है, कोलाइटिस मतलब इन्फ्लामेशन हो गया है इंटेस्टाइन के अंदर, किसी भी वजह से इन्फ्लामेशन हो सकता है, किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से, वायरल की वजह से, यीस्ट इन्फेक्शन, जो भी इन्फेक्शन होता है, उनकी वजह से अगर इन्फ्लेमेशन आ गई है तो उसका रिजल्ट आपको जरूर देखने को मिलेगा अगर आप अपने डॉग की डाइट के अंदर Coconut Oil का इस्तेमाल करोगे। देखो मैं Coconut Oil की ऐड नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आपको बेनिफिट्स बता रहा हूं, और बेनिफिट्स जानना बहुत ज्यादा जरूरी है बिकॉज हमारे घर में वो प्रोडक्ट पड़ा है यार, और उस प्रोडक्ट को हम हमारे डॉग की डाइट में ऐड नहीं कर सकते यार, इतना नहीं कर सकते हम हमारे डॉग के लिए, तो ये तो गलत बात है भाई, ठीक है। आगे अगर मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके डॉग के माउथ से बैड ब्रीदिंग आ रही है, यानी वो सांस लेता हुआ जब आप उसके क्लोज जा रहे हो तो आपको ऐसा लग रहा है कि यार बैड ब्रीदिंग शो हो रही है, यानी गंदी एक स्मेल आ रही है, तो उससे भी राहत देगा। अगर कफिंग है डॉग को तो उससे भी राहत देगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स थे जो कि हमको Coconut Oil से मिलेंगे। अब क्वेश्चन तो ये आता है कि मैं कितना दूं भाई। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं टॉपिकल की, तो टॉपिकल में आप नॉर्मली अपने हाथ पे लगा के अपने डॉग की जहां जहां पे बॉडी पार्ट्स इफेक्टेड है वहां पे आप लगा सकते हो, बेटर रिजल्ट आपको वहां से देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करता हूं डाइट के अंदर ऐड करने की, तो अगर आपके पास एक स्मॉल ब्रीड है, जैसे हमारे पास बीगल है, पग है, या और भी छोटी छोटी जो ब्रीड्स होती हैं, तो उनके अंदर आप वन फोर्थ टी स्पून देना है, यानी एक टी स्पून का वन फोर्थ हिस्सा आपको देना है Coconut Oil. आपको उसकी डाइट में मिला दो, आप उसको पिला सकते हो, इजीली वो खा लेगा, उसको पता भी नहीं चलेगा कि मेरी डाइट के अंदर Coconut Oil मिलाया गया है। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका एक लार्ज एक डॉग है, जैसे हम बात सकते हैं, बात करें तो लैब्राडोर की, या हमारे पास हस्की है हमारा, या हमारे पास और भी बड़े बड़े सेंट बर्नार्ड वगैरह जो ब्रीड है, तो उसके अंदर आप हाफ स्पून भी कर सकते हो, लेकिन जैसे जैसे उनका बॉडी वेट इंक्रीज करेगा तो आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो, आपको वहीं से बेटर रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप और भी बहुत सारी गाइडेंस चाहते हो डॉग और cats के बारे में, तो please the pet vision channel को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना, because the pet vision only work करता है डॉग और cats की केयर के बारे में, और हमने इतनी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर videos बनाई हुई है कि जो कि आपको यूट्यूब के ऊपर बिल्कुल भी नहीं मिलेगी और किसी चैनल पे। तो please the pet vision channel को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में जो भी हम वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आपको देखने को मिले। और देखना भी जरूरी है, हमारे डॉग की लाइफ का सवाल है, और जितने ज्यादा जो बेनिफिट्स हमको मिल सकते हैं आप इस चैनल से उठाओ भाई, ठीक है, हम आपके लिए ही काम करते हैं, तो आप जितने ज्यादा बेनिफिट्स उठा सकते हो आप इस चैनल से उठाओ। लेकिन अगर किसी तरह की कोई भी सीरियस इश्यू है आपके डॉग को, तो किसी भी यूट्यूब चैनल पे कोई भी आपको TREATMENT वगैरह नहीं देखना है, आपको इमीडिएटली अपने नियर बाय वेट के पास जाना है, अच्छे से डायग्नोज होगा, डायग्नोज के बाद एक प्रॉपर एक टाइम पे प्रॉपर एक शेड्यूल से एक TREATMENT होगा, तभी आपका डॉग बच पाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, किसी भी वीडियो को देख के घर रहते कोई भी TREATMENT आपको नहीं करना है। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। मुझे पता है वीडियो थोड़ी लंबी थी, आपने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड में भी देखा होगा इसको, लेकिन आपने देखा जरूर, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।